सो 2023 एंड होने वाला है और इस साल के बारे में हम बात करेंगे कि कौन कौन सी चीज फोन में कमी रह चुकी है, उसको अगले साल इंप्रूव किया जाए। और ये ब्रांड से भी रिक्वेस्ट है। और अगले साल आपको कौन कौन सा फोन लेना चाहिए और क्या चीज आपको देखना चाहिए एक फोन के अंदर, सारी चीज हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर ब्रांड की तरफ से होता है टाइप सी। अभी बहुत सारे फोन में टाइप सी आ चुका है, ऐसे गवर्नमेंट का भी ऐलान हो गया है कि आप बिना टाइप सी का आप फोन लॉन्च नहीं कर सकते हैं। जैसे कि आप आईफोन 15 में देख सकते हैं कि टाइप सी आ चुका है। तो यहाँ पर आपको 10,000 के अंदर बहुत सारे कम ऐसे फोन है जिसमें आपको टाइप सी देखने को मिलता है। हालांकि इन्फिनिक्स वगैरह और यहाँ पर कुछ ऐसे ब्रांड है जो कि यहाँ पर टाइप सी दे रहे हैं, तो ये बहुत ही अच्छा कर रहे हैं। तो 10,000 के अंदर में भी अब आपको टाइप सी बहुत ही जरूरी है, ये ब्रांड को करना चाहिए। और यहाँ पर ब्रांड को करना चाहिए जो कि 15,000 तक भी नहीं करना है, डबल स्पीकर यानी स्टूडियो स्पीकर देना चाहिए, क्योंकि अगर आप 15,000 एक कस्टमर से आप पैसा ले रहे हैं, डुअल स्पीकर आपको देना चाहिए, क्योंकि डुअल स्पीकर का बहुत सारा यूज होता है। अब आपको सुनने में भी अच्छा लगता है डुअल स्पीकर में, और सिंगल स्पीकर में उतना मजा नहीं आता है। यहाँ पर वीवो का मैं टारगेट करके कहता हूँ कि वीवो बहुत ही इस मामले में घटिया काम किया है, क्योंकि यहाँ पर 30,000 35,000 के फोन में भी, जैसे कि वीवो V twenty seven, V twenty nine, इसमें भी ये डुअल स्पीकर नहीं देते हैं, वन ही स्पीकर है। तो ये इतने प्राइस लेकर के भी डुअल स्पीकर नहीं दे रहे हैं, तो फिर क्या है। तो ये चीज मैं कहूंगा कि 10,000 तक फोनों में यहाँ पर डुअल स्पीकर होना चाहिए, ये आपको ब्रांड को करना चाहिए। एक चीज और 2023 में बहुत सारा प्रॉब्लम देखने को मिला है, वो है ग्रीन लाइन इश्यूज। तो ये ग्रीन लाइन इश्यूज किसी एक पर्टिकुलर फोन में नहीं आया है, वन प्लस, वीवो, रियलमी, सैमसंग, यहाँ तक के आईफोन में भी आया है। तो जब सबसे ज्यादा देखा गया है वो वीवो वगैरह, वन प्लस वगैरह इसी में देखा गया है। हालांकि बहुत सारे आपको ब्रांड मिल जाएंगे कि वहां पर फ्री सर्विस करने का आपको वादा किए थे और वैसा किए भी हैं, जैसे कि वन प्लस है, वीवो का भी है, यहाँ पर डाल्टनगंज, वहां पर भी फ्री सर्विस हुआ है ग्रीन लाइट का। तो ये बहुत सारा है। तो ये चीज आपको यहाँ पर ऐसे पैनल को यूज किया जाता है जिसकी वजह से ग्रीन लाइन इश्यूज ऐसे आते हैं। वैसे पैनल को वहाँ पर अवॉइड करें और ब्रांड वैसे यूज न करें, क्योंकि यहाँ पर दिक्कत कस्टमर की होती है। और यहाँ पर जैसे पोको का मदरबोर्ड इश्यूज है, तो ये भी अच्छे काम कर रहे हैं, अभी उनका सेल्स बढ़ा है। तो ये अच्छे तरीके से अपना रेपुटेशन बढ़ाया कि आपको वहाँ पर कोई क्या ऐसा शिकायत न मिले कि आपका मदरबोर्ड डेड हो गया या फिर आपका फोन खराब हो गया। तो ये चीज को आपको सुधार करना चाहिए। और एक चीज बहुत सारा यहाँ पर फ्रॉड किया जाता है, एक तरीके का उसको स्कैम भी कह सकते हैं, ऑनलाइन स्कैम। जैसे कि आपको ऑफर वगैरह में, जैसे अमेज़न पर ग्रेट इंडियन फेस्टिवल में, बिग बिलियन डे में, यहाँ पर फ्लिपकार्ट पर बहुत सारा ऐसा दिखा जाता है कि प्राइस यहाँ पर शो किया जाता है थर्टी नाइन ट्रिपल नाइन और ऊपर स्टार चिपका दिया जाता है, और वो फोन होता है पचास हजार, पचपन हजार का फोन होता है, और वहां पर उनचालीस हजार करके और नौ सौ निन्यानवे करके आप वहां पर स्टार ऊपर में चिपका दिया जाता है। उससे क्या होता है कि एक्चुअल वो प्राइस शो नहीं होता है, उसके अंदर बहुत सारे ऑफर वगैरह होते हैं, बहुत सारे यहाँ पर एक्सचेंज जो बोनस होता है वो चीज ऐड करके उतना बताया जाता है, एक्चुअल में उतना प्राइस कम नहीं होता है। तो इस चीज को ऑनलाइन को करना चाहिए, इस पर गवर्नमेंट को भी एक्शन लेना चाहिए कि इस तरीके से आप प्राइस शो नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों का यहाँ पर दिल दुखता है और अच्छा खासा पैसा पे करना पड़ जाता है। पता चला कि देख के गया कि चालीस हजार का फोन है और वहां पर परचेस करने समय आपको तैंतालीस हजार चौवालीस हजार का फोन बन गया। तो ये चीज आपको ठीक किया जाए। आपको अगर प्राइस शो कर रहे हैं तो एक्चुअल आप प्राइस शो कीजिए और वहां पर लिख दीजिए बाकायदा कि इसमें आपको इतना मिलेगा, आपको वहां पर स्टार लगाकर बेवकूफ न बनाए। और यहाँ पर मैं कैमरे के अकॉर्डिंग भी बात करना चाहूंगा। बहुत सारे ऐसे ब्रांड है कि एक मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का दे देंगे और दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है। इसका क्या मतलब होता है? कोई काम नहीं है इसका। अगर वहां पर आप थोड़ी सी पैसा प्राइस बढ़ा करके या फिर उसी प्राइस में आप किसी तरीके से करके अल्ट्रा वाइड अगर आप दे देंगे तो वहां पर बहुत सारे ऐसे होते हैं, ग्रुप में फोटो लेना होता है तो अल्ट्रा वाइड का यूज होता है, तो इसका बहुत सारा यूज है। तो आप अल्ट्रा वाइड कैमरा को डालें, डेप्थ सेंसर को पूरे तरीके से हटा दें, इस सब का कुछ काम नहीं है, सिर्फ मार्केटिंग के लिए, बेचने के लिए हाइप और दो कैमरा दिखाया जाता है। अभी बहुत सारे ऐसे दस हजार पंद्रह हजार के बीच में जो फोन है वो चार जीबी रैम दे रहे हैं, चौसठ जीबी इंटरनल स्टोरेज दे रहे हैं, तो इसको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इसको यहाँ पर सिक्स जीबी रैम और one twenty eight GB internal storage ये बेस मॉडल में रखना चाहिए, क्योंकि अब बहुत सारे एप्लीकेशन यहाँ पर अपडेट हो चुके हैं और बहुत ही ज्यादा यहाँ पर स्टोरेज लेते हैं। तो ऐसे फोन, ऐसे वक्त में फोन को यूज करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और रैम मैनेजमेंट सही से नहीं हो पाता है। तो सिक्स जीबी रैम तो यहाँ पर ऑब्वियसली रखना चाहिए, इससे कम अब फोन नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि उतना ज्यादा यहाँ पर लाइट एप्लीकेशन बचा भी नहीं कि फोन अच्छे से चल पाए। तो ये ब्रांड को करना चाहिए कि दस हजार के अंदर में भी सिक्स जीबी रैम जरूर दे। और एक चीज का और यहाँ पर बेवकूफ बनाया जाता है, वन ट्वेंटी वाट चार्जिंग, यहाँ पर डेढ़ सौ वाट, दो सौ वाट, इस तरीके से आपको यहाँ पर हाइप बनाया जाता है कि जितना ज्यादा आप वाट का फास्ट चार्जर लेंगे उतना ज्यादा जल्दी चार्ज होगा। यहाँ पर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या आप पांच मिनट भी आराम नहीं करना चाहते हैं? क्योंकि यहाँ पर अगर पांच मिनट में फोन चार्ज होगा फिर आप फोन में घुस जाएंगे। कम से कम एक डेढ़ घंटा फोन चार्ज ले ताकि आप फोन से भी दूर बनाए, क्योंकि यहाँ पर आप चार्ज लगाते हैं तो फोन ज्यादा हीट होता है, तो उससे भी आपको दिक्कत होगा। तो अगर हम देखें तो यहाँ पर 50 वाट का यहाँ पर चार्जर बहुत है, 67 वाट है, 80 वाट है, इतना तक इनफ है, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। वन ट्वेंटी वाट, हंड्रेड वाट इस तरीके से आप न जाए। आप यहाँ पर मीडियम साइज के यहाँ पर फास्ट चार्जर होता है उससे आपको बहुत ही अच्छा है, क्योंकि आपको टाइम भी थोड़ा सा आधा घंटा एक घंटा रेस्ट के लिए चाहिए, फोन को भी रेस्ट दे। तो ये सब सारी चीजें पर ना पड़े कि आपको बहुत फास्ट चार्जर मिल रहा है तो बहुत ही अच्छा है, ऐसा कुछ नहीं है। आपको वहां पर बैटरी का भी कम लाइफ हो जाता है। एक चीज मैं और कहना चाहूंगा, ये वीवो, रियलमी, शाओमी, रेडमी, ये सब पोको, पोको में तभी कम हो चुका है। तो इस तरीके के ब्रांड में बहुत सारे ब्लूटवेयर देखने को मिलता है। इवन वीवो और ये रियलमी बहुत सारे ब्लूटवेयर देते हैं। इवन अभी थोड़ा सा देने लगा था यहाँ पर वन प्लस भी, लेकिन वन प्लस का ऐसा आदत नहीं रहा है कि फ्लैगशिप फोनों में भी ब्लूटवेयर दिया है, लेकिन कुछ फोनों में भी दिया है। तो इस तरीके का ब्लूटवेयर आपको ना दे, क्योंकि यहाँ पर जो एप्लीकेशन मेरे को यूज नहीं करना है वो मेरे फोन में पहले से इंस्टॉल क्यों, स्टोरेज मेरा खर्चा हो रहा है, पैसा मेरा खर्चा हो रहा है, भाई आप क्यों दे रहे हो, पैसा तो आप तो कमा रहे हो, मेरा तो कोई यहाँ पर फायदा है नहीं। तो बुलेटवेयर बिल्कुल ही नहीं देना चाहिए। वहां पर आपका स्टोरेज लेता है, वहां पर आपका फोन स्लो होता है, आपका फोन का यहाँ पर स्टोरेज यहाँ पर ज्यादा लेता है, तो ये चीज होती है। तो ये बुलेटवेयर हटा देना चाहिए, ये फालतू के रिकमेंडेशन एड्स वगैरह बिल्कुल हटा देना चाहिए। आखिर हम यूट्यूब पर वीडियोस देखते हैं, एड दिखता ही है, इंटरनेट पर सर्च करेंगे एड दिखता ही है, Instagram चलाएंगे एड दिखता ही है, लेकिन फोन सिर्फ यूज करने में ये कहाँ से रिकमेंडेशन और एड और नोटिफिकेशन गिरे, ये सब सारी चीजों को अवॉइड करना चाहिए ब्रांड को, और ये सब चीज देना भी नहीं चाहिए, बुलेटवेयर से बिल्कुल हटा देना चाहिए। तो एक चीज और है वर्चुअल रैम, इसके बारे में बिल्कुल ब्रांड को बंद करना चाहिए। अगर कर भी रहे हैं तो आप हाईलाइट न कीजिए, जैसे आपको बारह जीबी रैम लिख करके ऊपर स्टार चिपका दीजिए और लगे कि यहाँ बारह जीबी का फोन है, ऐसा बारह जीबी का फोन नहीं होता है। और सिक्सटीन जीबी का यहाँ पर स्टार चिपका देंगे कि सिक्सटीन जीबी का यहाँ पर रैम है इसके अंदर, ऐसा कुछ नहीं होता है। वर्चुअल को आप न ऐड करें, आप कस्टमर को सिर्फ कहें कि एट जीबी रैम है और उसको अलग से मेंशन कर दें कि ये वर्चुअल है। आप वहां पर दोनों के ऐड करके स्टार लगा करके न बचे, क्योंकि सारे लोग टेक ही नहीं होते हैं, सारे लोग टेक के मामले में नॉलेज नहीं रखते हैं, वो सोचेंगे कि सोलह जीबी का रैम है और उसे परचेस कर लेंगे। हालांकि इन सब का वहाँ कोई भी लेना देना नहीं है कि आपको सोलह जीबी रैम है तो बहुत फास्ट काम करेगा। इस पर वीडियो जल्द ही आ जाएगी, आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पर अगर हम लास्ट की बात करें तो यहाँ पर एमोलेड डिस्प्ले है, यहाँ पर बारह, तेरह हजार, पंद्रह हजार के भी फोनों में आईपीएस डिस्प्ले यूज किया जा रहा है। अगर आप बारह, तेरह हजार, दस हजार के ऊपर अगर आप जाते हैं तो एमोलेड डिस्प्ले जरूर देना चाहिए ब्रांड को। कम से कम 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट होना चाहिए, इतना तो जरूर होना चाहिए, क्योंकि 60 हर्ट्ज का कोई भी यहाँ पर काम नहीं रह गया है। हालांकि ये बेवकूफ आईफोन को कौन समझाए कि अभी भी बेस मॉडल में 60 हर्ट्ज देता है, कम से कम यार 90 हर्ट्ज तो दे दे, कम से कम व्यूअर्स को या फिर यूजर्स को अच्छा लगे चलाने में, यहाँ पर 60 हर्ट्ज दे रहा है। तो मैं यही कहना चाहूंगा कि हर फोन में, सस्ता से सस्ता फोन में कम से कम 90 हर्ट्ज होना चाहिए। अगर आप और भी बढ़ाते हैं तो 120 हर्ट्ज, 144 हर्ट्ज यहाँ पर मिलता है। तो ये चीज जरूर जानना चाहिए। तो I hope कि इन सब चीजों से आपको बहुत सारे चीज सीखने को मिला होगा और इससे आप इम्प्रूवमेंट भी कर सकते हैं। अगर आप अगले साल फोन भी लेना चाहते हैं तो इन सब सारी चीजों को जरूर ध्यान दें कि आपको फोन में क्या-क्या खेला जा रहा है, उसको डीपली देखें, तब जाके आप पैसा खर्च करें, वरना आपको बेवकूफ बना दिया जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। सो वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आएगा तो जरूर से कर दीजिएगा लाइक एंड चैनल पर नए होंगे तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।